Good afternoon everyone. आज हम मिलेंगे successmantra में श्री Anil Kumar Verma जी, जो कि Blind Person Association के चेयरपर्सन हैं और सारा कुछ यही देखते हैं Blind एसोसिएशन में। वर्मा जी, बहुत बहुत नमस्कार, आपका स्वागत है successmantra में।
धन्यवाद सर। सर्वप्रथम मैं successmantra के अधिकारी और मीडिया पर्सन्स जो सहयोगी हैं उनका हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करता हूं कि ऐसे मौके पर उन्होंने हमारा इंटरव्यू लेने का प्रयास किया, तो बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा, आज हम बताना चाहेंगे कि कैसे Blind Person Association स्थापित हुआ और वर्मा जी का क्या योगदान है उसमें, और कैसे उन्होंने इस Blind Person Association को आगे से आगे ले जाने का एक धैर्य संकल्प जो इनके अंदर है, वो जज्बा जो है, वो जानेंगे हम लोग। वर्मा जी, कैसे आप Blind Person Association से जुड़े और कैसे आप इसको आगे ले जा रहे हो, क्या क्या चीजें और मुश्किलें सामने आ रही है आपके?
ये सर 25/7/1981 से रजिस्टर्ड है Blind Person Association, लेकिन मेरे एक मित्र हैं नाथुराम निषाद, वो इसको पहले डील करते थे, वही सारा देखभाल करते थे। उसके बाद 2000 के बाद मैं आया और उसके बाद में प्रारंभ किया। तो मैंने कई राज्यों में ब्रांचेज स्थापित की हैं। हमारी 7 राज्यों में ब्रांच है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बंगाल, हिमाचल और हरियाणा, पंजाब, इन सब राज्यों में हमारी ब्रांचेज हैं। और बेसिक हम blind के लिए ही कार्य करते हैं। एडवोकेसी का वर्क हमारा बहुत महत्वपूर्ण है, जिसमें जो आरक्षण है, जो कानून RPWD act, right person with disability, ये 2016 में आया, इसको वास्तव में इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। इसलिए स्पेशल कोर्ट, दिव्यांगजनों के लिए स्पेशल कोर्ट की बात कही है, बहुत सारे मुद्दे हैं, तो वो वास्तव में अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हुए हैं। तो उसके लिए हम प्रयास करते हैं कि धरातल पे जो चीज़ कानून बन के आया है वो ज़मीनी हकीकत हो और ज़मीन पे उसको सही जामा पहनाया जा सके, जैसा कि दोनों सदनों ने यानी संसद ने पास किया है और राष्ट्रपति महोदय ने साइन करने के उपरांत वो एक कानून का रूप ले लिया है, RPWD act.
अच्छा जी, बहुत बहुत धन्यवाद ये बताने के लिए। वर्मा जी, मैं ये जानना चाहता हूँ आपको क्या क्या कठिनाई आ रही है अब, मतलब Blind Person Association चलाने के लिए काफ़ी दिक्कतें भी आ रही हैं आपको, और आप लोगों को क्या कहना चाहोगे कि आप कैसे इस पे जुड़ सकते हो और कैसे आगे इसको और बढ़ा सकते हैं हम लोग? क्योंकि मैंने ये भी देखा कि बच्चे यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं और अच्छे से रह भी रहे हैं और कोई दिक्कतें भी नहीं आ रही है, तो कैसे कर रहे हो ये सब आप?
देखिए, 2005 में मैंने एक छोटे से फ्लैट में 586 प्रॉपर्टी सेक्टर 13 द्वारिका में, जो 3 कमरों का एक फ्लैट है, उसमें मैंने प्रारंभ दृष्टिबाधित छात्राओं के लिए प्रारंभ किया था निःशुल्क।
यानी कोई भी चार्जेस हम blind लड़की से नहीं लेते हैं। उसके बाद बहुत सारी गर्ल्स हमसे संपर्क स्थापित करती थी कि मुझे हॉस्टल चाहिए, तो क्योंकि 10-12 से ज़्यादा हम वहाँ रखना संभव नहीं था, इसलिए हमने प्रयास किया कि एक श्याम विहार में बिल्डिंग ली किराए पे, वहाँ प्रारंभ किया और वहाँ छोटी बिल्डिंग थी। उसके बाद मैंने उत्तम नगर में ये प्रारंभ किया, तो दोनों जगह मिला के अब 50 से 55 छात्राएं हमारे पास हैं जो विभिन्न कॉलेजेस में, यानी दिल्ली विश्वविद्यालय के विभिन्न महाविद्यालयों में ये अध्ययनरत हैं और सब अपने काम आने जाने का यहाँ पे पूरी निःशुल्क व्यवस्था है, चाहे कंप्यूटर का प्रशिक्षण हो, चाहे वो मोटिवेशन का हो, हर प्रकार से उनको निःशुल्क सुविधा दी जाती है। यहाँ पे उनके कपड़े धुलने के लिए वॉशिंग मशीन है, गीजर है और अलमारियाँ सामान रखने के लिए सारी व्यवस्था कर रखी है। और प्रॉपर लड़कियाँ अपने यहीं पर अध्ययन करती हैं। जब कॉलेजेस ओपन होते हैं तो वहाँ पे अध्ययन के लिए जाती हैं, फिर वह शाम तक सारी गर्ल्स वापस हॉस्टल में आ जाती हैं।
अच्छा, बहुत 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 ही ज़बरदस्त काम कर रहे हैं वर्मा जी। अच्छा वर्मा जी, ये बताइए, आप एक मोटिवेशन फैक्टर कैसे क्रिएट करते हो बच्चों के अंदर? जैसे एक होता है ना कि मैं दिव्यांग हूँ, मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा मुझे करना क्या है। एक होता है ना कि नेत्रहीन बच्चों को आप कैसे एक मोटिवेशन फैक्टर पैदा कर रहे हो आप बच्चों के अंदर?
मैं कुछ लोगों जो बहुत अच्छे लोग हैं, अच्छी अच्छी जॉब पे हैं, उनका उदाहरण देकर समझाता हूँ। देखिए कि वो blind होने के बावजूद आजकल तो टेक्नोलॉजी का युग है। आज के 20-30 साल पहले लोग केवल ब्रेल के माध्यम से ही अच्छे अच्छे पदों पर कार्यरत हैं, बैंकों में भी डिप्टी मैनेजर हैं, प्रोफेसर हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में। तो वो लोग जब इतना सुविधा का अभाव होने के साथ साथ इतने उच्च पद पे पहुँचे। आज कंप्यूटर का युग है, मोबाइल का युग है, मोबाइल को यूज करके, क्योंकि रिकॉर्डिंग मोबाइल में भी हो जाती है और कंप्यूटर पे भी हो जाती है कंप्यूटर का, तो ये टेक्नोलॉजी इतनी ज़बरदस्त है, इसका उपयोग करके अपने को आत्मनिर्भर करो। एक लड़का तो कहीं भी रह सकता है, लेकिन एक लड़की की करेक्टर की बात होती है, उसकी ज़िंदगी का सवाल होता है, वो डोर टू डोर नहीं जा सकती है। इसलिए एक लड़की को।
इस तरह से अपने आप सब्जी काट रहे हैं, कोई रोटी बना रहा है, आटा गूंद रहा है। मुझे और भी परेशानी हो गई कि अरे ये सब देख के तो हैरान हो गई मैं कि ये क्या कर रहे हैं लोग। फिर कोई बोल रहा है कि आप पूड़ी खाओगे या फिर रोटी खाओगे, ये भी पूछा जा रहा है। और वो मैंने सोचा कि मैंने कहा आप लोग पूड़ी तल लेते हो? तो बोले हाँ, हम लोग सारा काम कर लेते हैं। तो इस तरह से मैंने देखा। और उनको जब वो बाहर जाती थी जैसे पढ़ाई करने के लिए कॉलेज वगैरह में, तो कितनी दिक्कतें आती थी। बस नंबर किसी से पूछना, अब कोई है या नहीं है सामने ये नहीं पता चलता उनको। तो छड़ी से मतलब जैसे एक्सक्यूज मी बोला, कोई नहीं बोल रहा है, तो कभी-कभी लड़कियां बहुत उदास हो जाती थी, बताती थी अपनी कहानी की दीदी हमको ये नहीं पता रहता था कि सामने कौन खड़ा है। तो हम ये खंबा है, खंबे से पूछ रहे थे कि एक्सक्यूज मी ये बस नंबर कौन सा है, हमें बताइए। जब तक हम छड़ी से टटोल के देखते नहीं तब तक हमको पता नहीं चलता। कभी गाय है आगे, और जब वो आवाज करेगी तभी पता चलता था कि अरे हमने गाय से पूछा, कुत्ते से पूछा, इस तरह से मतलब वो बताते थे, रोते भी थे। तो मैं उनको धीरज देती थी, कोई बात नहीं बेटा, आप लोगों को आगे बढ़ना है ना, तो ये मुसीबतें आएगी। कुछ पेपर देने जाती थी, बहुत दूर दूर जाना पड़ता था। और जैसे अभी तो गूगल से मैप से हमें लोकेशन मिलता है, पहले तो ये सब सिस्टम नहीं था। बहुत परेशान हो जाती थी, ऑटो वाला कहीं छोड़ देता था, बहुत परेशान होती थी कि वो लोकेशन नहीं मिलता था, उसको एड्रेस नहीं पता रहता था, राइटर कभी-कभी लेट हो जाता था, पेपर छूट जाते थे, तो आके खूब रोती थी। तभी भी हम सोचते थे कि कोई बात नहीं बेटा, हम साथ देंगे। कभी-कभी तो ऐसा होता था कि वर्मा जी मुझे बोलते थे कि इस लड़की को तुम्हें इस सेंटर में छोड़ना है, तुम जाओगे गुड़गांव, हरियाणा, जहाँ होता था वहाँ पे स्वयं वर्मा जी मुझे भेजते थे। तो मुझे भी एक मतलब जैसे एक हिम्मत मिली बाहर निकलने की। मैं बाहर नहीं निकलती थी, मुझे भी डर लगता था कि मैं एक औरत को मैं कैसे जाऊंगी और एक लड़की को लेके। फिर कभी-कभी पेपर देने के बाद में हमें रात हो जाती थी, 8-9 बजे तक आना पड़ता था, तो बहुत मुश्किल होता था सर इस बार।
तो आपने ये देखा कि कितनी मतलब परेशानी और कठिनाइयों से एक बच्चे को कैसे हम लोग मोटिवेट करके एग्ज़ाम दिलाने जाते हैं, या घर का कोई भी काम हो, ऐसा कोई काम नहीं कि आज की डेट में वो नहीं कर पाते।
जी जी। हम्म, हाँ।
मैंने देखा मोबाइल भी चला लेते हैं, व्हाट्सएप भी चला। अच्छा अच्छा, और आप लोग मोबाइल भी यूज़ करते हो, मैंने देखा है, कैसे चलाते हो मोबाइल को?
सर उसमें एक सिस्टम होता है बोलने का, जिसको हम बोलते हैं टॉक्स। तो जो भी हम यदि किसी को कॉल लगानी है तो स्वाइप करेंगे, दाएं बाएं अपने हाथ को घुमाएंगे तो 1 2 3 4 जितने भी अंक होते हैं वो बोलता है। इसके माध्यम से हम नंबर मिला सकते हैं। और कुछ ऐप को भी यूज़ करना है तो आगे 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 स्वाइप करेंगे तो हमें वो ऐप्स मिल जाता है। इसके द्वारा हम चला सकते हैं फ़ोन को।
अच्छा, बहुत अच्छी बात है ये तो। और मैंने देखा आप लोग काम भी कर लेते हो, किचन का काम हो या फिर सफाई का काम हो या कोई भी काम हो, वो भी आप लोग कर लेते हो।
सर उसके लिए हमें ट्रेंड किया जाता है।
अच्छा, आपको ट्रेन किया जाता है, आप तीनों कर लेते हो, रिंकी, अभिलाषा अच्छा, अभिलाषा, आप ये बताओ कि आप क्या पढ़ रहे हो, क्या करते हो अभी आप?
हाँ जी सर। हाँ जी सर। हाँ
मैं अभी मतलब अभी इसके पहले मैंने 12th किया है, वहाँ से चित्रकूट में, यूपी में एक चित्रकूट है जगह, वहीं से मैंने मतलब नर्सरी से लेकर 12th तक की पढ़ाई की है।
हाँ हाँ हाँ।
उसके बाद मैं यहाँ ग्रेजुएशन के लिए आई हूँ। डीयू से मैं कॉलेज कर रही हूँ, BA first year Hindi honours.
अच्छा, और रिंकी आप क्या करते हो?
जी, मैं शहीद भगत सिंह कॉलेज से हिस्ट्री ऑनर्स कर रही हूँ।
अच्छा।
और मैं बताना चाहूँगी सर, पहले तो मैं अपना पूरा नाम बताती हूँ। मेरा नाम रिंकी मसीह है। मैं अक्टूबर से आई हूँ यहाँ पर, अक्टूबर में आई थी। और मुझे यहाँ पे रहकर जो कुछ अनुभव हुआ है वो मैं अपना अनुभव आप सबको शेयर करना चाहती हूँ कि मैं जब से आई हूँ यहाँ पे हॉस्टल में, तब से एक मेरे अंदर एक स्टूडेंट होने के नाते एक सेवा की भावना भी उत्पन्न हुई कि जैसे हमारे सर हैं वो भी नहीं देख सकते हमारी तरह, लेकिन वो हमारे लिए दिन रात प्रयास करते हैं कि अब हमारे बच्चों को नेक्स्ट टाइम के लिए क्या खिलाना है।
हाँ जी। हम्म।
तो वो हमारी जिस प्रकार से मदद करते हैं, उनको देख करके हमारे अंदर एक सेवा की भावना उत्पन्न होती है कि कल को हम बड़े होंगे, जब कल को जब हम सर के जैसे बनेंगे, कल को जब हम अपने पैरों पर खड़े होंगे तो हम अपने सैलरी का कुछ हिस्सा बचाकर अपने हॉस्टल के लिए देंगे।
हम्म।
और मतलब हमने कई बार प्रोग्राम्स भी अटेंड किए हैं यहाँ पे, जैसे 2 बार प्रोग्राम हुए थे तो उसकी संचालिका मैं थी। यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं, बच्चों में बहुत सारे गुण हैं, बच्चे पढ़ते हैं। हाँ, जहाँ तक कि मैं बता दूं, बच्चे लिखते, हम सब Blind बच्चे लिखते इस तरह से हैं। हम आपको पहले जैसे आपको पता ही है, संगीता दी ने बता दिया है कि ब्रेल लिपि से पढ़ते हैं। तो ब्रेल लिपि क्या चीज है? ब्रेल लिपि वो चीज है जिसमें जिस तरह से साइटेड व्यक्ति ABCD लिखता है, अ आ लिखता है, और कोई भी लैंग्वेज हो साइटेड व्यक्ति लिख सकता है। उसी तरह से मतलब साइटेड व्यक्ति को, एक छोटे से बच्चे को जैसे गाइड करना होता है कि वो किस तरह से अ बनाएगा, आ बनाएगा, ए कैसे लिखेगा, बी कैसे लिखेगा, उसी तरह से हम लोगों को ये ब्रेल लिपि सिखाई जाती है। और ब्रेल लिपि में एक बॉक्स में 6 डॉट्स होते हैं और उन डॉट्स में एक ही सिर्फ 6 डॉट में जैसे हर किसी में भी मतलब एक लाइन में 30 सेल्स होते हैं और हर एक एक बॉक्स में 6 6 डॉट्स के लिए बने हुए होते हैं। तो उसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, किसी भी सेल में कोई सी भी चीज लिख सकते हैं, क ख ग घ अंग, हर चीज के लिए डॉट फिक्स रहती है। वो पहले हमको याद कराया जाता है, जैसे नर्सरी क्लासेस में हमको याद कराया जाता है। तो जब हम वो याद कर लेते हैं तो फिर हम हमेशा के लिए परफेक्ट हो जाते हैं कि हमको कैसे अपनी पद्धति को मतलब लिखना है, कैसे पढ़ना है। फिर हम जब बात आई लिखने की, अगर हमने यहाँ सीख भी लिया ब्रेल लिपि कैसे लिखनी है उसे याद कर लिया, फिर अब जब लिखने की बारी आती है तो एक पेज होता है और स्लेट होता है इतना बड़ा सा, उस स्लेट के अंदर हम पेपर डालते हैं और एक छोटी सी इतनी छोटी पेंसिल आती है जिसको हम हाथ में इस तरह से पकड़ के और इधर से दाएं से बाएं की तरफ लिखते जाते हैं। और जब दाएं से बाएं की तरफ लिखते जाते हैं तो वो पन्ना निकाल कर, उस स्लेट में से पन्ना निकाल कर फिर हम उसको इस तरह से पन्ना है, फिर उसको इस तरह से पलट कर इधर का ये भाग इधर का इधर लेके आएंगे, फिर उसको हम इधर से इधर जैसे सामान्य लोग पढ़ते जाते हैं लेफ्ट टू राइट, इस तरह से हम भी लेफ्ट टू राइट छू छू करके उसको पढ़ते हैं।
हम्म हम्म
जो उभरी हुई बिंदु, सॉरी कहने का मतलब ये है कि जो हम जिससे छेद कर करके लिखते हैं तो उस उभरी हुई बिंदु को हम टच करके पढ़ते हैं।
हम्म
बात रही फोन की कि blind बच्चे फोन कैसे चलाते हैं। हर एंड्रॉयड फोन में एक टॉक बैक का सिस्टम आता है जो एडिशनल सेटिंग में मिलता है।
हम्म।
तो वहां पे एडिशनल सेटिंग आपने देखा ही होगा। एडिशनल सेटिंग के अंदर हम जाते हैं तो एक एक्सेसिबिलिटी आती है, फिर एक्सेसिबिलिटी के अंदर टॉक बैक का सिस्टम है हर फोन में, तो उसको वहां से ऑन करते हैं तो वो ऑटोमेटिक बोलने लगता है फोन। हमारे जितने भी एप्लीकेशंस होंगे, जितनी भी चीजें होंगी, यहाँ तक कि हमने क्या गलत टच किया है, सही टच किया है, और वो फोन डायरेक्ट नहीं चलता, उसमें डबल डबल टच करना पड़ता है। जो चीज हमें चाहिए स्वाइप करते हैं लेफ्ट टू राइट, जो भी हमें एप्लीकेशन चाहिए उस पर जब हम डबल क्लिक करते हैं, क्विकली करते हैं डबल क्लिक, तो वो ऑटोमेटिक वो एप्लीकेशन खुल जाता है। इस तरह से हम अपना फोन भी चला लेते हैं। और हाँ, बात रही कि हम अपना सुबह का काम कैसे किस तरह से करते हैं, हमारे दिनचर्या कैसे निकलते हैं। सुबह हम लोग उठते हैं, नहा लेते हैं, अपना नहाना धोना सुबह का काम कर लेते हैं। फिर हमारी क्लासेस चलती है ऑनलाइन, अभी तो ऑनलाइन चल रही है। और जब कॉलेज चलते हैं तो उस समय हम यहाँ से निकलते हैं, बस से अपने कॉलेज जाते हैं और वहाँ से अपने क्लास अटेंड करके फिर सीधे हॉस्टल आते हैं। फिर खाना वाना खाकर अपना जो वर्क रहता है उसको करके फिर वही रात में सो जाते हैं।
अच्छा, रिंकी, अभिलाषा और संगीता, ये मोटिवेशन फैक्टर कैसे आता है कि हाँ मैं ये सब कर लूंगी, हाँ मेरे अंदर भी ये टैलेंट है?
और जी तो सर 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 इसके बारे में मैं कुछ कहना चाहूंगी कि मोटिवेशन जो है, जो हमारे यहाँ पे जैसे यहाँ पे जो लोग हैं, जो स्टाफ है यहाँ के, कुछ तो मतलब वो लोग देते हैं हमें, मोटिवेट करते हैं।
आप तीनों बताओ थोड़ा थोड़ा। हम्म
जब कभी हमारा मन दुखी हो जाता है, हम नहीं कोई काम नहीं कर पाते, जैसे हमारे डॉक्यूमेंट्स है हम उसको नहीं सबमिट कर पा रहे हैं, कोई कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो जैसे वो लोग मोटिवेट करते हैं कि बेटा इसके लिए घबराना क्यों, तुम इस चीज को करो।
हम्म
थोड़ी देर के बाद फिर अपने मन में खुद ही ऑटोमेटिक आता है कि हाँ अब हमें ये काम करना है।
हम्म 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 हम्म
मतलब अपने अंदर एक आंख बंद होने की वजह से एक सी सेंस पावर, सी सेंस होता है, जो हर इंसान के पास 5 ज्ञानेंद्रियां होती है, लेकिन एक जिसके पास जिसे नहीं दिखाई देता है उसके पास एक छठी ज्ञानेंद्रियां भी होती है जिसे इंग्लिश में सी सेंस कहते हैं।
हम्म।
सॉरी, हिंदी में नहीं पता सर कि क्या कहते हैं, लेकिन इंग्लिश में उसे सी सेंस कहते हैं, जिससे कि जब आंखें बंद होती है तो उसका सी सेंस ज्यादा काम करता है। जैसे हाई स्पीड से, जैसे उसकी स्पीड तेज होती है, तो किसी चीज को जानने के लिए, जानने में, समझने में, करने में वो चीज हमें ऊपर उठाता है।
हम्म। अच्छा अच्छा, बहुत ही बढ़िया।